Welcome to my channel English Study Lovers. आज हम डिस्कस करेंगे on saying please by ALFRED GEORGE GARDINER. ALFRED GEORGE GARDINER was an English journalist, editor and author. His essays written under the alias Alpha of the Plough are highly regarded. He was the also chairman of the National Anti-Squatting League, an advocacy group which campaigned for a minimum wage in industry. यह अध्याय दैनिक जीवन में अच्छे संस्कारों की आवश्यकता पर बल देता है। कथाकार दो उदाहरणों का विवरण देता है। उनके माध्यम से वह साबित करता है कि अच्छे शिष्टाचार, बुरे व्यवहार दोनों संक्रामक है। विनोदी लहजे में लिखते हुए कथाकार हमें बहुत सूक्ष्म और मनोरंजक तरीके से अभद्रता के खिलाफ चेतावनी भी देता है। लिफ्टमैन का मामला। अध्याय एक लिफ्टमैन के खाते से खुलता है। यह एक शहर के कार्यालय में हुई एक घटना का वर्णन करता है। एक युवा लिफ्टमैन ने एक यात्री के खिलाफ हिंसा का जबानी कार्रवाई की थी, जिसने विनम्रतापूर्वक इमारत की सबसे ऊपरी मंजिल पर जाने का अनुरोध करने से इनकार किया था। यात्री ने कृपया शब्द के साथ अपने आदेश के साथ जाने से इनकार कर दिया था। कथाकार का दावा है कि हालाँकि सभ्य समाज में अच्छे शिष्टाचार को हमेशा स्वीकार्य माना जाता है, लेकिन वे कानूनी रूप से लागू नहीं होते हैं। कोई कानून व्यवस्था नहीं है जो मांग करती है कि समाज के लोग विनम्र तरीके से कार्य करें। इनके कारण कानून शिकायतकर्ता के पक्ष में आया। हालाँकि अधिकांश लोगों को लिफ्टमैन के प्रति सहानुभूति होगी। इस बात को कहने के बाद कथाकार यह भी स्वीकार करता है कि बुरे व्यवहार को केवल इसलिए माफ किया जा सकता है क्योंकि यह कानूनी रूप से दंडनीय नहीं है। लिफ्टमैन के मामले से पता चलता है कि हालाँकि एक यात्री की ओर से सम्मानजनक हावभाव की कमी लिफ्टमैन के लिए बहुत अपमान का कारण था। कानून किसी को भी बुरा व्यवहार करने वाले को दंडित नहीं कर सकता है। यह व्यक्तियों की जिम्मेदारी है कि वे अपने व्यवहार और सार्वजनिक आचरण को विनियमित करें। खराब तापमान की संक्रामक श्रृंखला। लिफ्टमैन का मामला कथाकार को इसके बारे में एक बड़े संदर्भ में सोचने पर मजबूर करता है। यात्री का बुरा व्यवहार हालाँकि क्षमा करने योग्य नहीं है। हो सकता है कि उसके अपने नियोक्ता की उसकी उपस्थिति को गुड मॉर्निंग के रूप में स्वीकार नहीं किया हो। नियोक्ता बदले में अपनी पत्नी के साथ एक कठोर बातचीत कर सकता था, जो कि गृहिणी के बुरे व्यवहार के कारण परेशान हो सकती थी, और इसी तरह यह श्रृंखला दर्शाती है कि बुरा व्यवहार संक्रामक होता है। कंडक्टर का मामला। प्रस्तुत दूसरा मामला एक विनम्र कंडक्टर का है, जिससे वर्णनकर्ता कई बार बस में मिल चुका था। वर्णनकर्ता का कहना है कि जबकि इस नौकरी में अधिकांश लोग आक्रामक तरीके से तेज आवाज के साथ व्यवहार करते हैं, वह उनके विपरीत था। वास्तव में उन्होंने एक बार असाधारण दयालुता प्रदर्शित की और कथाकार को बड़ी सुविधा से बचाया।
जैसे कि कथाकार एक बार गलती से बिना किसी नकदी के बस में चढ़ गया था। आसन्न अपमान के डर से कंडक्टर ने विनम्रता से उसे माफ कर दिया। वर्णनकर्ता ने भी ऐसा ही अच्छा व्यवहार प्रदर्शित किया जब एक बार कंडक्टर ने गलती से अपने भारी जूतों के साथ कथावाचक के पैर पर कदम रख दिया। तब से कथाकार ने कंडक्टर के हंसमुख चेहरे को देखा और उसे हमेशा दूसरों के साथ उसके विनम्र आचरण को देखकर प्रसन्नता हुई। वह एक बहुत ही अच्छे स्वभाव के व्यक्ति थे और सभी के साथ दया और ध्येय के पेश आते थे। वह वृद्धों का ध्यान रखता था और बच्चों की देखभाल करता था। वर्णनकर्ता के लिए उसके साथ बस में एक भी यात्रा नैसर्गिक शिष्टाचार का पाठ थी। अच्छे व्यवहार की संक्रामकता। कंडक्टर का मामला साबित करता है कि अच्छा व्यवहार भी संक्रामक होता है। एक का सहमत व्यक्तित्व वातावरण को हल्का करता है और दूसरे के मूड को ऊपर उठाता है। ऐसा कोई संविधान नहीं है जो किसी भी तरह के व्यवहार की अनुमति देता है या प्रतिबंधित करता है। कोई नियम पुस्तिका नहीं है जो उचित व्यवहार के लिए दिशा निर्देश देती है या बुरे व्यवहार के लिए दंड का प्रावधान करती है। सभ्य आचरण का प्रदर्शन करना समाज के प्रत्येक व्यक्ति की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। निष्कर्ष, दोनों मामले स्थापित करते हैं कि हालाँकि कानूनी रूप से दंडनीय नहीं है, बुरा व्यवहार कभी भी स्वीकार्य नहीं है। इसी तरह हालाँकि कानूनी रूप से लागू करने योग्य नहीं है, अच्छे व्यवहार का हमेशा स्वागत किया जाता है। यह अध्याय इस बात पर भी ज़ोर देता है कि बुरे आचरण की प्रतिक्रिया कभी हिंसक या आक्रामक नहीं होनी चाहिए। केवल दयालुता के साथ अशिष्ट व्यवहार से निपटकर भी हम सकारात्मकता को बढ़ावा दे सकते हैं। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि शिष्टाचार सभ्य समाज की पहचान है।